नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel pharmacy study में। कल दोस्तों हमने बात की थी introduction of pharmaceutical dosage form, जिसमें मैंने आपको तीन चार डोजेस फॉर्म को डिस्क्राइब भी कर दिया था। जैसे आपका एरोमेटिक वाटर है, कैचेट्स है, टिंचर्स है और स्प्रिट है। और आज उसी से हम आगे चालू करते हैं। आगे हम पढ़ेंगे दोस्तों प्रूफ स्प्रिट। प्रूफ स्प्रिट क्या होता है? ये होता है mixture of alcohol and water. जो प्रूफ स्प्रिट होता है दोस्तों, वो होता है mixture of alcohol and water. Water और अल्कोहल का जो मिक्सचर होता है वो, वो होता है प्रूफ स्प्रिट। इसमें क्या होता है, इक्यावन परसेंट, ये आपको ध्यान देना है, यही पूछा जाता है बहुत बार कि प्रूफ स्प्रिट में कितना परसेंट अल्कोहल जो है वो होता है। तो इसमें जो है कितना है, इक्यावन percent volume by volume weight, twelve by thirteen of an equal volume of water. ठीक है दोस्तों, the strength of alcoholic preparations are medicated by degrees. कोई भी जो अल्कोहलिक प्रिपरेशन होगी, ठीक है, उसकी जो आ, कोई भी जो अल्कोहलिक जो प्रिपरेशन होगा उसकी जो स्ट्रेंथ होगी उसको किससे नापेंगे हम, डिग्री में नापेंगे। ठीक है, दो प्रकार की होती हैं प्रूफ स्प्रिट जो होते हैं, एक होता है ओवर प्रूफ जिसे ओपी कहते हैं, एक होता है आपका अंडर प्रूफ। ठीक है, तो ये दो प्रकार की होती हैं प्रूफ स्प्रिट। कोई भी जो अल्कोहलिक सॉल्यूशन होगा जो कंटेन करता है fifty seven point one percent weight by weight, कितना, सत्तावन point one percent volume by volume alcohol, ठीक है, इज़ एन प्रूफ स्प्रिट। इसी को हम हंड्रेड परसेंट प्रूफ स्प्रिट कहेंगे। जिस कोई भी जो अल्कोहलिक सॉल्यूशन होगा जिसमें सत्तावन point one percent volume by volume, ठीक है, सत्तावन परसेंट वॉल्यूम बाई वॉल्यूम क्या होगा, अल्कोहल होगा। ठीक है, इसी को हम प्रूफ स्प्रिट करेंगे। अगर सत्तावन point one percent volume by volume से ऊपर अल्कोहल है किसी में तो वो हो जाएगा ओवर प्रूफ, और अगर किसी में सत्तावन पॉइंट वन परसेंट से कम है तो वो हो जाएगा अंडर प्रूफ। ठीक है दोस्तों, तो यह है प्रूफ स्प्रिट। इसी की तरह अगला आता है दोस्तों एलिक्सर। एलिक्सर भी जो होते हैं वो clean liquid oral alcoholic preparation होते हैं जो कंटेन करते हैं पोटेंट एंड नोजियस ड्रग्स। ठीक है, which is plenty flavoured are usually alternative coloured, they are two types. ठीक है, एलिक्सर भी जो होते हैं वो अल्कोहलिक या हाइड्रो अल्कोहलिक प्रिपरेशन होते हैं और ये दो प्रकार के होते हैं। इसमें आता है आपका non medicated. Non medicated elixir में आता है जैसे बेंजल्डिहाइड, ये आपको याद रखना है क्योंकि इसी टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं कि non medicated elixir example, non non medicated elixir का जो एग्जांपल दीजिए तो उसमें आएगा आपका बेंजल एल्डिहाइड, बेंजल्डिहाइड। और जो मेडिकेटेड एलिक्सर होता है दोस्तों उसमें आता है क्लोरफेनिरामीन या क्लोरल हाइड्रेट्स। ठीक है, ये चीज़ें आपकी पूछ जाती हैं कि ऐसा ऑप्शन आ जाएगा कि मेडिकेटेड एलिक्सर आर, तो आपको याद होना चाहिए कि मेडिकेटेड एलिक्सर कौन कौन से होते हैं, वो होता है क्लोरफेनिरामीन एंड क्लोरल हाइड्रेट। उसी तरह दोस्तों अलग अगले डोज फॉर्म जो आती है वो आती है सिरप। सिरप अगर हम आईपी इंडियन फार्माकोपिया के हिसाब से देखें तो छियासठ पॉइंट सात परसेंट Weight by weight solution of sucrose. कोई भी सॉल्यूशन है जिसमें सुक्रोज की मात्रा छियासठ पॉइंट सात परसेंट वेट बाई वेट है, वो कहलाता है दोस्तों सिरप। और syrup USP United State of Pharmacopoeia में जो सिरप होता है वो होता है 85% वेट बाई वॉल्यूम। ये याद रखने वाली चीज़ है। यूनाइटेड स्टेट ऑफ फार्माकोपिया में 85% वेट बाई वॉल्यूम है और इंडियन फार्माकोपिया में छियासठ पॉइंट सात परसेंट वेट बाई वेट है। ओके, और यूएसपी में ही छियासठ point seven four percent weight by weight solution of sucrose होता है, ठीक है, इन प्यूरिफाइड वाटर, तो वो कहलाता है दोस्तों सिरप। तो ये कुछ डोजेस फॉर्म के बारे में मैंने आपको बताया, डिस्क्राइब किया है, और इसी तरह कुछ और डोजेस फॉर्म है जो मैं आपको आगे फर्दर बताऊंगा। अब कुछ हम बेस की बात करते हैं। जो बेस जनरली जो यूज़ होता है किसी भी प्रोडक्ट को बनाने में, जैसे हमने इतने सारे डोजेस फॉर्म के बारे में हमने पढ़ा, तो उनको बनाने के लिए एक बेस की रिक्वायरमेंट होती है, एक आधार की ज़रूरत पड़ती है। तो बेस जनरली जो होते हैं दोस्तों वो चार प्रकार के जनरली हम यूज़ करते हैं। उसमें सबसे पहले हम यूज़ करते हैं दोस्तों फैटी बेस, उसके बाद आता है एब्जॉर्प्शन बेस, थर्ड आता है दोस्तों इमल्सन बेस, और चौथा आता है आपका वाटर सॉल्यूबल बेस। तो बेस जो भी हम किसी प्रोडक्ट को बनाने के लिए आधार जो उसमें लेते हैं, तो उसमें हम होता है दोस्तों एक तो फैटी बेस, दूसरा आता है एब्जॉर्प्शन बेस, तीसरा आता है इमल्सन बेस, और चौथा आता है water soluble base. Fatty base के बारे में हम थोड़ा सा पढ़ेंगे। फैटी बेस जो होता है, इसके एग्जाम्पल है फैटी बेस के, जैसे वाटर सॉल्यूबल वेजिटेबल ऑयल और ऑइंटमेंट फैट एंड वैक्स, और आपका हाइड्रोकार्बन, सिलिकॉन, सिस्टेमिक ईस्टर, ठीक है। ये सारे के सारे जो हैं क्या आपके फैटी बेस हैं। फैटी बेस क्या क्या हैं दोस्तों, हमें याद होना चाहिए। फैटी बेस क्या क्या आते हैं, वाटर सॉल्यूबल वेजिटेबल्स ऑयल हो गया, दूसरा आपका ऑइंटमेंट फैट एंड वैक्स हो गया, उसके बाद आपका हाइड्रोकार्बन्स, सिलिकॉन्स और सिस्टेमिक ईस्टर। फैटी बेस जो होता है दोस्तों ये सूटेबल होते हैं for sterile product as they are to dry heat sterilizations, ठीक है। ये जो फैटी बेस हम यूज़ करते हैं ये यूज़ करते हैं स्टराइल प्रोडक्ट के लिए। और स्टराइल प्रोडक्ट क्या होते हैं, जैसे आंखों में डालने वाले आई ड्रॉप्स वगैरह हो गए, वो स्टराइल प्रिपरेशन होते हैं, ठीक है। इंजेक्शन जो होते हैं वो सारे स्टराइल प्रिपरेशन होते हैं, उनके लिए हमें किसे यूज़ करते हैं, फैटी बेस का यूज़ करते हैं। तो हमें ऐसा पूछा जा सकता है कि जितने भी स्टराइल प्रोडक्ट होते हैं उसमें कौन सा बेस यूज़ किया जाता है, तो कौन सा बेस यूज़ किया जाता है, फैटी बेस यूज़ किया जाता है, ठीक है। और ये जो फैटी बेस होते हैं इनका क्या क्या आता है, ड्राई हीट स्टरलाइजेशन क्या आता है, and do not provide a good medium for the growth of micro organism. ये क्या करते हैं, इनको इसलिए यूज़ किया जाता है क्योंकि ये जो होता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ के लिए मीडियम जो होता है प्रोवाइड नहीं करते हैं, इसलिए फैटी बेस का यूज़ किया जाता है आपका स्टराइल प्रोडक्ट में। उसके बाद दूसरा जो आता है दोस्तों वो आता है एब्जॉर्प्शन बेस। जो एब्जॉर्प्शन बेस होता है इसके उदाहरण है जैसे आपका वूल फैट। जो वूल फैट होता है इसी का दूसरा नाम है एनहाइड्रस लेनोलिन। तो कई बार ऐसा पूछा जाता है कि wool fat is also known as, तो वूल फैट को किस नाम से जाना जाता है, एनहाइड्रस लेनोलिन। ओके, और वुल अल्कोहल, बीज वैक्स और कोलेस्ट्रॉल, ये क्या होता है? एब्जॉर्प्शन बेस। तो एब्जॉर्प्शन बेस में क्या कहता है दोस्तों? वुल फैट। वुल फैट को क्या कहते हैं हम? एनहाइड्रस लेनोलिन। तो anhydrous lanolin is also called wool fat. उसके बाद आता है दोस्तों इमल्सन बेस। इमल्सन बेस में आता है आपका जैसे हाइड्रोक्सिल वुल फैट। क्या आता है दोस्तों? Hydroxyl wool fat. Hydroxyl wool fat जो होता है उसे हम बोलते हैं emulsion base, hydroxyl wool fat. इसको बोलते हैं लेनोलिन। इसका दूसरा नाम क्या होता है? लेनोलिन का दूसरा नाम क्या होता है? एनहाइड्रस वुल फैट। ठीक है, तो एक होता है एनहाइड्रस लेनोलिन, उसको बोलते हैं वुल फैट। एक होता है हाइड्रोक्सिल वुल फैट, उसको बोलते हैं लेनोलिन। क्लियर। उसके बाद आता है वुल अल्कोहल, वुल अल्कोहल। ठीक है दोस्तों, उसके बाद चौथा जो मैंने आपको बताया था एब्जॉर्प्शन बेस, वो आता है water soluble base. Water soluble base में आपका आता है दोस्तों पॉलीइथाइलिन ग्लाइकॉल्स। क्या आता है दोस्तों? पॉलीइथाइलिन ग्लाइकॉल्स, पीईजी भी जिसको बोलते हैं। तो ये कुछ बेसेस होते हैं जो इस प्रकार के प्रोडक्ट जितने भी हमने आपको pharmaceutical Dosage फॉर्म बताई उनको बनाने में इस प्रकार के बेस का यूज किया जाता है। तो बेस कितने प्रकार के होते हैं? Fatty base, absorption base, emulsion base और आपका water base. Fatty base generally use होते हैं for sterile preparation. Fatty base के एग्जांपल हैं जैसे water soluble vegetable oil, animal fat and wax, hydrocarbon, silicone, systemic ester दोस्तों। और एब्जॉर्प्शन बेस के एग्जांपल है दोस्तों, कई बार ऐसे ही पूछा जा सकता है कि वूल फैट इज ए, तो इसका एग्जांपल ये होता है वूल फैट जो होता है वो क्या होता है? एब्जॉर्प्शन बेस होता है। क्या होता है? एब्जॉर्प्शन बेस। और जबकि हाइड्रोक्सिल वूल फैट जो होता है वो क्या होता है? इमल्सन बेस होता है। ठीक है, तो ये कुछ टॉपिक हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और लेनोलिन को किस दूसरे नाम से, किस नाम से जाना जाता है? लेनोलिन को जाना जाता है हाइड्रोक्सिल वूल फैट के नाम से। उसी तरह जो हाइड्रो और जो एनहाइड्रस लेनोलिन है उसे जाना जाता है दोस्तों वूल फैट के नाम से। तो ये हमारे कुछ बेसिक चीज़ें थी जो introduction of pharmaceutical dosage form थी। और pharmaceutical जो Dosage फॉर्म होते हैं दोस्तों उनको क्लासीफाइड किया जाता है, मैं आपको बता देता हूँ उनको, उनको क्लासीफाइड किया गया है आपका तीन प्रकार से इनको क्या जाता है क्लासीफाइड किया जा सकता है। जो pharmaceutical Dosage फॉर्म होते हैं या Dosage फॉर्म को दोनों ने दोस्तों तीन प्रकार से क्लासीफाइड किया गया है। मैं आपको वो भी बता देता हूँ कौन कौन से क्लासीफिकेशन है। फर्स्ट वन आता है दोस्तों, वो आता है फॉर्म वाइज। ठीक है, तो फॉर्म वाइज में आते हैं जैसे आपका, आपने पढ़ा भी होगा कि फॉर्म वाइज में जैसे solid dosage form, liquid dosage form और आपका सेमी सॉलिड Dosage फॉर्म। तो फॉर्म वाइज में दोस्तों इनको तीन प्रकार से क्लासीफाइड किया गया है। First one is solid dosage form, second one is liquid dosage form and third one is semi solid dosage form. उसके बाद आता है दोस्तों रूट वाइज। रूट वाइज मतलब किस तरीके से इनको हम यूज अपने प्रयोग में ले रहे हैं, यूज इनका किस प्रकार हो रहा है, कौन से रूट से इनका यूज किया जाता है, उस प्रकार से क्लासीफाइड है। रूट वाइज जैसे दोस्तों ओरल हो गया, ओरल रूट जैसे टैबलेट वगैरह हम ओरल यूज़ करते हैं।
टॉपिकल, टॉपिकल दोस्तों जैसे आपका ऑइंटमेंट वगैरह हम टॉपिकली यूज करते हैं। उसी तरह दोस्तों पेरेंटल, पेरेंटल मतलब जैसे हम डायरेक्ट सिस्टमिक सर्कुलेशन में जिसको हम यूज़ करते हैं, जैसे इंजेक्शन हो गई वो पेरेंटरली यूज़ किया जाता है। तो ये हो गया दोस्तों रूट वाइज। थर्ड इनका जो क्लासिफिकेशन है दोस्तों वह है आपका रिलीज वाइज, किस प्रकार से काम करती हैं। जैसे कुछ होते हैं सस्टेन रिलीज, कुछ होते हैं दोस्तों प्रोलॉन्ग्ड रिलीज, कुछ होती हैं कंट्रोल्ड रिलीज और कुछ होते हैं आपके ट्राइजरेटेड रिलीज, ठीक है। तो इस प्रकार से भी हम डोजेस फॉर्म को क्लासिफिकेशन हम कर सकते हैं, ठीक है। वो मैंने आपको जो फर्स्ट वीडियो में अपने बताई थी उसमें मैंने आपको एक साथ ही बता दी थी सारे डोजेस फॉर्म। इस पर हम इसको इनका क्लासिफिकेशन वाइज पढ़ेंगे, जैसे फॉर्म वाइज में क्या क्या आते हैं, solid dosage form, liquid dosage form और आपका सेमी सॉलिड डोजेस फॉर्म। और रूट वाइज में दोस्तों oral dosage form, topical dosage form और पेरेंटल डोजेस फॉर्म। और रिलीज वाइज दोस्तों जो आती है उसमें आता है sustain release, prolonged release, control release और ट्राइजरेटेड रिलीज। ओके दोस्तों, तो इसी में ही हम पहला जो टॉपिक देखेंगे हम देखेंगे सॉलिड डोजेस फॉर्म। इसको आप ध्यान से देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जो मैंने आपको अभी चीज़ें पहले बत-, पहले वीडियो में बताई थी वो सारी की सारी चीज़ें इसी में होती हैं दोस्तों, ठीक है। तो सॉलिड डोजेस फॉर्म को जो है दोस्तों दो प्रकार से क्लासीफाइड किया गया है। इसमें एक आता है आपका यूनिट डोजेस फॉर्म, ध्यान से देखना इस चीज़ को। Solid dosage form are classified in two form, first one is unit dosage form and second one is bulk dosage form. Okay दोस्तों, तो यूनिट डोजेस फॉर्म के अंतर्गत अब हमें याद रखनी है कि यूनिट डोजेस फॉर्म के अंतर्गत क्या क्या आते हैं दोस्तों। इसमें आता है आपका tablet, pills, sachets, capsules, powder और suppositories. They both are unit dosage form, मतलब ये सिंगल डोजेस फॉर्म होती है, यूनिट डोजेस फॉर्म, ठीक है। तो इसमें आता है tablet, pills, sachets, capsules, powder and suppositories. फिर दोस्तों जो टैबलेट है वो फर्दर क्लासीफाइड होती हैं, ठीक है। टैबलेट जो है दोस्तों फर्दर क्लासीफाइड है, कैसे क्लासीफाइड है दोस्तों, जैसे लॉजेंजेस होते हैं, ठीक है, उसके बाद आपका ओरल हो गई, उसके बाद आपका बकल हो गई, उसके बाद आपका सबलिंगुअल हो गई, उसके बाद आपका दोस्तों च्यूएबल हो गई, उसके बाद आपका सॉल्यूबल हो गई और उसके बाद आपका हाइपोडर्मिक हो गई, ठीक है। तो टैबलेट फर्दर क्लासीफाइड है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। टैबलेट कैसे क्लासीफाइड है, जैसे लॉजेंजेस के रूप में है, ओरल है, बकल है, सबलिंगुअल है, च्यूएबल है, सॉल्यूबल है और आपका हाइपोडर्मिक है। उसी तरह दोस्तों फिर कैचेट्स जो मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था, कैचेट्स जो होते हैं वो फर्दर क्लासीफाइड है, एक ड्राई सील कैचेट्स, एक आपका वेट सील कैचेट। उसी तरह दोस्तों कैप्सूल दो प्रकार से क्लासीफाइड होते हैं, एक सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल और एक आपका हार्ड जिलेटिन कैप्सूल दोस्तों। उसी प्रकार दोस्तों सपोजिटरीज जो है वो फर्दर क्लासीफाइड है, जैसे आपका एयरकॉन सपोजिटरीज हो गई, रेक्टल सपोजिटरीज हो गई, वेजाइनल सपोजिटरीज हो गई, यूरिथ्रल सपोजिटरीज हो गई और दोस्तों नजल सपोजिटरीज हो गई। ये सारे के सारे जो आते हैं ये थे unit dosage form. Unit dosage form में क्या क्या था दोस्तों, हमें याद रखना है, tablet, pills, sachets, capsules, powder और दोस्तों सपोजिटरीज। टैबलेट जो है दोस्तों वो फर्दर क्लासीफाइड है, जैसे lozenges, oral, buccal, sublingual, chewable, soluble और हाइपोडर्मिक। उसी तरह दोस्तों कैचेट्स फर्दर क्लासीफाइड हैं, dry seal sachets, wet seal sachets.
और कैप्सूल दोस्तों फर्दर क्लासीफाइड है सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल्स और हार्ड जिलेटिन कैप्सूल। और उसी तरह दोस्तों सपोजिटरी जो है वो फर्दर क्लासीफाइड है एरकॉन, रेक्टल, वेजाइनल, यूरिथ्रल और नजल। उसी तरह दोस्तों बल्क डोजेस फॉर्म जो है वो भी एक क्या होती है, एक सॉलिड डोजेस फॉर्म का ही पार्ट होता है। ये फर्दर क्लासीफाइड होते हैं। एक तो होता है दोस्तों जो इंटरनल यूज़ के लिए आता है और दूसरा होता है दोस्तों जो एक्सटर्नल यूज़ के लिए आता है। तो दोस्तों जो इंटरनल यूज़ के लिए हम यूज़ करते हैं बल्क बल्क डोजेस फॉर्म, उसमें आता है फाइन पाउडर और ग्रेन्यूल्स। ग्रेन्यूल्स दोस्तों है दोस्तों वो फर्दर क्लासीफाइड होता है, इसमें आता है कुछ इफरविसेंट ग्रेन्यूल्स और कुछ आते हैं दोस्तों नॉन इफरविसेंट ग्रेन्यूल्स। और जो इंटरनली यूज में जो यूज होती हैं जो बल्क डोजेस फॉर्म होता है दोस्तों, उसमें आता है जैसे एयर पाउडर हो गया दोस्तों आपका, स्नफ हो गया आपका, ऑप्थेल्मिक पाउडर हो गया आपका, डस्टिंग पाउडर हो गया आपका और टूथ पाउडर हो गया आपका। तो ये सारा का सारा जो था दोस्तों ये था classification of solid dosage form. Form wise जो हमने pharmaceutical Dosage फॉर्म को क्लासीफाई किया है, इसमें यूनिट डोजेस फॉर्म और दूसरा आपका दोस्तों बल्क डोजेस फॉर्म। क्लियर? तो दो प्रकार से इनको क्लासीफाई किया गया है। और यूनिट डोजेस फॉर्म, अब कई बार ऐसा एग्जांपल पूछा जाता है कि कैप्सूल इज़ ए, तो कैप्सूल जो होता है दोस्तों वो ऑल्सो एक क्या है, यूनिट डोजेस फॉर्म है, ठीक है। पिल्स जो है वो यूनिट डोजेस फॉर्म है, ओके। और बल्क डोजेस फॉर्म में क्या क्या आता है, बल्क डोजेस में फाइन पाउडर होते हैं, ये सारे बल्क डोजेस फॉर्म में आते हैं। ग्रेन्यूल्स जो होता है ये आपका बल्क डोजेस फॉर्म है। कई बार आपका आ गया व्हाट इज़ ऑप्थेल्मिक पाउडर, और ऑप्शन में हमारे पास पूछा गया यूनिट डोजेस फॉर्म या बल्क डोजेस फॉर्म। तो हमें याद होना चाहिए दोस्तों कि ऑप्थेल्मिक पाउडर जो होता है, जो आंखों में जो पाउडर यूज़ किया जाता है वो जो होता है आपका बल्क डोजेस फॉर्म के अंतर्गत आता है, ठीक है दोस्तों। इस तरह कल हम फर्दर क्लासीफाइड फिकेशन पढ़ेंगे, जैसे लिक्विड डोजेस फॉर्म, उसके बाद सेमी सॉलिड डोजेस फॉर्म, ये होते हैं दोस्तों आपके डोजेस फॉर्म के बारे में मैंने आपको बता दिया। कई बार ऐसे ही पूछा जा सकता है कि सपोजिटरीज आर क्लासीफाइड इन, तो हमें पता होना चाहिए कि सपोजिटरीज जो होते हैं वो एक दो तीन चार पाँच प्रकार से क्या इनको क्लासीफाइड किया गया है। क्या क्या है, जैसे एरकॉन, रेक्टल, वेजाइनल, यूरिथ्रल और नजल, ठीक है दोस्तों।